हेलो डियर एस्टुडेंट आप लोग आज फिर स्वाग आथे बी ऐसे भी पटना क्लास में तो आज हम लेकर हैं आप लोग के बीच अतिलग उत्री भी भी आई कोशन ठीक है तो इसको हम आज सॉल्व करेंगे ठीक है जो इससे पहले इसका थेवरी क्लास हो चुका है ठीक है अगर नहीं देखें हें तो वीडियो के नीके डिस्क्रीष्ण में आप या गोटोड है तो सारी वीडियो देखेंगे तो चलिए अगर आप लोग पर नयाया है पहले बार आया है तो लाइक कर दे सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो अगर आप लोग इसका नोट करना चाहते तो नोट भी कर सकते हैं तो चलिए हम पहला कोचन इस तरह से शुरू करते हैं ठीक है देखिए DNA प्राकिर्ति का प्रजनन में क्या महत्व है ठीक है पहला कोचिन इस तरह से आपको भी एक्जामे पूश सकता है ठीक है DNA प्राकिर्ति का प्रजनन में क्या महत्व है तो चलिए इसके उतर देख लेते क्या है प्रजनन की मुल घटना है DNA ठीक है प्रजनन की मुल घटना है DNA क कि दो प्राकृतियां तयार करना इसके लिए कुस्काव रसाइनिक अभिकरिया करती है जिसे डी एने की दो प्राकृतियां बन जाती है इन प्राकृतियों को अलग होने के लिए एक अलग कुस्काव को बनने के लिए डी एने की दोनों प्राकृतियां अलग होकर दो कुस्का को बनने के लिए DNA की प्राकिरती अफसक्त है ठीक है तो इस तरह से इसके एंसर हो जाएगा तो बहुत ही important यह सब question है आपको exam विहार बोट के लिए ठीक है चलिए आगे दूसरी question के और चलते हैं देकि दूसरी question इस तरह से जीवों में विभिन species के लिए दो लाधायक है परन्तो विशिष्ट के लिए अफसक्ता नहीं है क्यों ठीक है चलिए इसको हम एंसर देखते हैं क्या है दूसरी कोचन आ चुका है इसके उत्तर होगा जीवों में ठीक है कहां जीवों में विभिन्ताओं के किसी जीव के आस्तित्व के लिए अफसक्ता नहीं है क्योंकि उसके जीवित रहने पर कुछ विभिन्ताओं का कोई विश्यत प्रभाव नहीं पड़ता ठीक है वह समनता के अधार पर अधिक के दोनों प्रकृतियों बिल्कुल समान नहीं होती है ठीक है उन में कुछ न कुछ विविन्ता अवसक होती है जो धीरे धीरे गहरी होती जाती है जननने होने वाले इस दिहिंता है अंतर architects स्थिस्ज के विकास में क्या है यूकदान देती है ठीक है तत्साओं का जाथार बनते हैं अकिकल दिहा में जीव कह जीवीत रहने के लिए इसकी कोई आशकता नहीं है ठीक है इस तरह से दूसरा के एंसर हो जाएगा चलिए तीसरी कोचन के बोच चलते हैं यह भी हम आपको पढ़ा चुके हैं आपको दूइखंडन बहुत किसे करते हैं वहाँ बताया थे जो दिखिए वहाँ से कोचन उठा लिया गया है दूइखंडन इस वीधी दूवारा एक को उसके जीव दो भागों में विवयक्त होता है और परतीग भाग एक नहीप जीवों में विक्सित होता है ठीक है जैसे आमीवा हो घ्राघ्या बवखांडन इस वीदियू को एकोस के जीव अन्यक भागों में क्या होता है विभक्त होता है तथा परतिक एक भाग ने जीव में विख्शित होता है इसे जैसे मलेडिया पड़जीवी प्लाजमया ये सब हो जाता है चलि दुसरी कोचन देखते हैं बिजानों दुवारा क्या बिजानों दुवारा जनन से जीव किस परकार लवानतित है ठीक है दुसरी कोचन इस तरह से है देख सकते हैं चलि इसके उतर हम देखते हैं बहुत से सनल बहुत कोचन जीव को विरिंद पर एक कैपसूल जैसी सनचना होते हैं जिसे बिजानों धानी कहते हैं सब्सक्राइब तरो दीजिव जिव को राए जोंद देखते हैं किया आप कुछ कारण सोच सकते हैं जिसे पता चलता हो कि जटिल सनचना वाले जीव पुनरुद्वन द्वारा नहीं संतीत उत्पन नहीं कर सकते हैं तो चलिए इसके उत्रम देखते हैं जटिल सनचना वाले जीव पुनरुद्वन द्वारा नहीं संतीत उत्पन नहीं कर सकते हैं कि एक में ऐसे जीवों की सान अत्यान जटिल होती है दो में ऐसे जीवों की एक विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष लिए इसके उतर दिखेंगे नोट भी कर लिएगा आप लोग बहुत इंपोर्टेंट भी भी इंपोर्टेंट है यह सब ठीक है चलिए काइका प्रवर्धन केवल ऐसे पौधे में ही संभव है जिनके जर तनाया पत्या में एक नय पौधे उगने की छमदा होती है कुछ पौ रहेंगे गुलाब जसमीर वह गन्य के बीज में बनाने के लिए छमता कम है ठीक है यह बिल्कुल नहीं है अधा ऐसे पोधे काई का प्रवर्धन द्वारा ही उगा जा सकते हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं पांच में क्यों दीने की प्राकिरति बनाना जनन के लिए आफ सकता है जनन यह जनन के लिए एक मूल घटना है दीने की दो प्रकरतियों से ही जननक कुषकाओ को दो कुषका बनती है यह दो प्राकिरतिया अलग होने अफकता है ठीक है तभी जनन हो सकता है इसके लिए एक अलग से कुषका ऐसा नच्टा अफकता है एक प्राकिरतिक अधारित कोचन है परागन किरिया निसकरा किस परकार जा ब Wheat आपको डौन किरिया निशेतल स्ट्परकार वीजू हैं चलिए आगे देखते हैं प्रागन प्रकर्णों के प्राकोस के वर्तिक अगरा तक पहुचने के क्रिया को प्राकन क्रिया कहते हैं इस प्राकन क्रिया में किसी प्रकर्ण के दो कोश्काव में सनलयन नहीं होते हैं यह निसेचन से पहले ही किरिया है, निसेचन में नर मादा यूगमों का सनलाजन होती है, तथा नर यूगम, तथा यूगम नज बनता है यह परागशन के बाद की किरिया है, ठीक है, चलिए, आठ दुसरी कोचन के पर चलते हैं, सुक्रासक एवं प्रोस्टेट गरंथि की क्या भूम क्या है नर जनुन तंत्र में कुछ गरंथिया जैसे सुक्रा एवं प्रोस्टेट गरंथिया होती है इस गरंथियों को सुराव सुक्रानू के साथ मिलते हैं इस प्रकार सुक्रानू का द्रव में आ जाते हैं यह द्रव स सुक्राणूं को पोषण के करता है प्राधान करता है चले आगा देखते तीन नमर में योन रमभव के समय लड़कियों करते हैं ठीक है तो चलिए इसको देखते हैं योग नरंब के समय लड़कियों में निवन प्रवटन दिखा देते एक में एस्थान एस्थानों के अकार के बीर्दी हो जाना ठीक है एस्थनागरा की तुवाचा का रंग घहरा हो दने लगता है ठीक है रोज़धन प्रम होने लगता है तुवाचा तौलिये तौलिये हो जाती है चेहरे पर मुहां से निकनले लगते हैं स्रेणी भाग चौरा तथा नित्तम भारी हो जाता है अवाज महीने एवन सूरीली हो जाते है ठीक है यह सब उनकी खुबिया है कि चली आगा देखते है मा के सरीन में गरवस्ता ब्रुन को पुषण किस परकार प्राप्त होते हैं तो इसको सॉल्ब करेंगे कोच्चन चली देखते हैं निस्टेचन के बाद युगमनज बनता है जो धीरे धीरे भून में विक्सित होने लगता है भून गरवसाय की भित्ती से चिपक जाता है ठीक है इस परकरिया को कहते हैं क्या करेंद हैं क्या कर इंपलान टिंसन कहते हैं पुर्ण मता के सरीर में अपनी भूजन प्राप्त करता है इसके लिए एक विस स्ट उत्तक जीसे क्या करते हैं प्ले सेंटा कहते हैं होता है यह एक तस्तक नूरमा सनलचना है जो गर्वसाय की भीति में गुषा होता है ठीक है इसे बूरुन को अधिक गुलकोश वाकफ विजन मिलता है इस परकार ने अपना पूछन क्या करता है प्रप्त करता है को है ठीक है चोल्ता कोचन इसतर दुप हुचुकत है पाचमि क्यो चलते हैं फिर सम को क्या और को क्वाइ तो तो एसकी क्वाइद कोई मैला और कोपाट ओर पड़ेत ऊछिनें के तो एक सिर्क्षा नहीं करेगी कुछ अब्जेक्टिक कोच नहीं उसको देखेềnागे अलोंगिक जनन मुकलन द्वारा होता है किसके द्वारा होता है तो यिष्ट के द्वारा होता है निम्न में से कौन मानों में मदा जनन तंत्र का भाग नहीं है तो कौन है तो सुक्रवाही का है कौन सुक्रवाही का भाग नहीं है आप चलिए प्राकोस में होता है क्या होता है तो प्राक कर नहीं नहीं होगा चलिए दिखते हैं अब फी चोते कोचन चलते हैं पूंद इंपोटेंट है लोंग कोचन है ठीक है इसको इसको करेंगे लोंगीक जनन के प्रक्षा लोंगीक जनन के क्या लाब है ठीक है इसको सब्सक्राइब अलोंगीक जनन के निम लाब है जिसके करन अनुवानसिक विविदा का विकास होता है नय जीवों की विकास में इसकी महत्पुन भूमका होती है ठीक है मानव विरिशन के क्या कारी है मानव में विरिशन का क्या कारी है तो नर में प्रात्मिक जनन अंग अंड़कार अकिर्ति का विरिशन होता है चैनर में एक जोड़ी विरिशन उदर गुवा के बाहर छोटे अंडान में मंसल सन्रचना में रहते हैं जिसे विरिषान को चेते विरिषान के शुक्राणू तत्था टेस्टो-एस्टोरान हर्मोन की उतपति होती है विरिषान को शुक्राणू बनने के लिए उचित अपर क कि अगरता है प्राप्त करता है तो यह एक दिन बाद नश्ट हो जाता है क्या होता है गर्वसाय भी निशेचन अंडानों को प्राप्त करने कि त्यारी करता है गर्वसाय कि दिवार मोटी तथा एस्पंज हो जाती है लेकि निशेचन वन न होने पर यह दिरी दिरी क्या होता है तूट जाती है और रुधीर वह मैस्का के रूप में यून से मार्क से बाहर निकलती है ठीक है इस पर क्रिया में रोजधर्मा या रितु दूसरा निशेचन ना होने के वस्ता में होती है ठीक है चली साथ में देख लेते आपको पिछे पुस्ल और अनुधर्द्य घाट का नमांती चितर है देखिए आप देखिए बिल्गूल है इस तरह से चली आठ में कोचन देखते हैं गर्व निरोधन की विभिन विदिया कौन सी है देखिए कोचन कितना पूछा गया है ठीक है 11,13,14,16 और 17 में भी पूछा गया है ठीक है इस तरह से यह परवार नियोजन के स्थाई विधिया कौन कौन सी है किनी दो पर टेपने लिखिए दिखिए दिखिए ठीक है तो चली से उतर देखते हैं गर्व निरोधन के लिए बहुत से विधिया का विक्यास किया गया है जो निवनत है ठीक है तो पहला देखते हैं अब रोधिक विधिया इन विधियों में कंडों मद्य पट और गर्वा अच्छाद का उप्योग के जाता है यह मैं थुन के दोरानमदा जननंग में सुक्रानू के परवेश संसको रोकती है ठीक है दुसरी में राशानिक वीधिया इस परकार की वीधियों में मुख्य गोल्य तथा योंग गोल्य परशंच करते है ठीक है यह घोलिया मोक्ये हर्मोन से बनी होते जो अनडानु को ढ्लिब वाहिनी नालका में उससरोज़ से रोकती है ठीक है और चले सीरी में देखते है absorbed सलय का चले या सड़ोगे बिदिया अन्तरार तथा इस्त्री की बिदिये में स्च्बीका में ठीक इस्तरम से तीर्म को यो चलते हैं ये कंद कैupun ऐस्का बहु को जीवों की जननत्य पत्ति कि ऐस्का उस्क में कि स्केवल एक इन की को नहां अन्हों जत्त नहीं होते वे पिक तरेक जücke ज्वेक घवरल की जननत्त. केector hai जीवों जैसे यिष्ट में मुकलन ढोरः भी जनदुनेंट से मुख involvement का जीवों का शरीर दुवारा बहुत सी कौहिसकांसे बना होता है इन में जनद्त के इसलग से उत्ता किया जनदु는지 होते हैं अगलत हैं अधा इनbay जन तूतर हो जाएगा इसका अपने जनान च्हमता का उपयोग कर जीव की समिष्ट परितांत्र के स्थान अत्वा निकेत ग्रह करते हैं जनान के दोरान डियने प्राकिरती का बनाना जीव की सरीर सनचना एवं डिजाइन के लिए अत्येत महत्पूर्ण है जो उसे विशिष्ट निकेत के योग बनती है अता इस पिस किसी प्रजाती की समपिष्ट के अस्थायत्व काल संबंध जनान से है ठीक है और 11 नमर देख लेते हैं ठीक है गब निरोधन योगतिया अपनाने के क्या कारण हो सकते हैं चलिए इसको उतर देखते हैं जनान एक ऐसा प्रक्राम है ज इसके द्वारा जीव अपने समिष्ट की विर्धि करते एक समिष्ट में जन दर्ग एवं मिर्ट्व दर्ग उसकी अकार का निर्धान करते हैं जन संख्या एक का विशाल अकार बहुत लोगों के लिए चिंता का विशा है इसका मुख्य कारणिया है कि बढ़ती हुई जन स चाहिए तो आज का सेशन देखिए यहां तो कंप्लेट हो चुका है ठीक करते लोगों तो चलिए आज करते हैं तब तक करते हैं तब तक कर लिए बाएं